हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G.S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर RO_ARO का practice set करा रहे थे, जिसमें Dhyeya IAS का हम लोग आज हिंदी का सातवां practice set लेकर के आए हुए हैं। इसके पहले छह practice set बहुत अच्छे तरीके से चारों ऑप्शन को एक्सप्लेन करके बहुत ही कम समय में इसको समझाया गया है और पिछले जितने भी क्वेश्चंस आते गए हैं उसका भी रिवीजन कराया गया है। और दोस्तों हम लोग आने वाले समय में Dhyeya IAS के जब ये दस practice set खत्म हो जाएंगे हिंदी के और दस जीएस के, जीएस के भी पांच practice set अपलोड हो चुके हैं। तो दोस्तों इसके बाद हम लोग जीएस वर्ल्ड का practice set लेकर के आएंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है हम लोगों के सिलेक्शन के लिए ये सारे practice set सॉल्व करना। तो दोस्तों अब हम लोग अपने सेशन की ओर आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है ज्योतिर्मय का विलोम बताना है। तो ज्योतिर्मय का विलोम हम लोग देखते ही होंगे, अस्तो मा सदगमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय। विपरीत यहीं पर मिल जाता है, तमसो मा ज्योतिर्गमय। तम मतलब अंधकार हो गया और ज्योति मतलब प्रकाश हो गया, तो यहीं पर लिखा हुआ है तमोमय। और महादेवी वर्मा का एक कथन आ जाता है, मेरे प्रियतम को आता है तम के पर्दे में आना। तो तम का मतलब अंधकार, अंधकार के पर्दे में आना है कि नहीं। अब दूसरा क्वेश्चन है संदेह का विलोम क्या होता है। तो संदेह का विलोम विश्वास होता है, ठीक है, ये हो गया। तीसरा है घटक का विलोम क्या होता है। घटक का विलोम, घटक का मतलब खंड खंड करना, अलग अलग टुकड़े, तो घटक का विलोम क्या हो जाएगा, समुदाय हो जाएगा, ठीक है, मतलब एक साथ हो जाएगा। चौथा है श्रव्य का विलोम। श्रव्य का मतलब सुनना और दृश्य का मतलब देखना होता है, तो श्रव्य का क्या हो जाएगा, दृश्य हो जाएगा। अश्रुत का हो जाता है श्रुत, श्रुत का मतलब सुना हुआ और अश्रुत का मतलब ना सुना हुआ, ठीक है, ये हो जाएगा। और श्रांत का मतलब होता है थका हुआ, ठीक है। पांचवा है निम्नलिखित विलोम युग्मों में से कौन सा एक गलत है। लिप्त का निर्लिप्त, लिप्त का मतलब किसी चीज में लिप्त रहना, लगे रहना, संलग्न रहना, और निर्लिप्त का मतलब उससे विलग रहना, तो ये सही लिखा हुआ है, मतलब गलत बताना है लेकिन, ठीक। सौम्य का उग्र, ये भी सही लिखा हुआ है। स्याह का विस्याह, ये गलत लिखा हुआ है। स्याह का मतलब होता है काला और स्याह का विलोम हो जाएगा सफेद हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। संकल्प का विकल्प होता है, संकल्प मतलब दृढ़ निश्चय होना और विकल्प का मतलब जब हमारे पास विकल्प होते हैं तो हम दृढ़ निश्चयी नहीं हो पाते हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है। सिक्स्थ है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। पूरा क्वेश्चन ढंग से पढ़ना है तो सही सुमेलित नहीं है किसकी दृष्टि से, शब्द और विलोम की दृष्टि से। अनिवार्य का निवार्य हो जाता है, ठीक है, ये सही सुमेलित है। अटल का स्थिर हो जाता है, ये भी सही, ये सही सुमेलित नहीं है। अटल का स्थिर, अटल का मतलब ही होता है स्थिर होना, तो अटल का मतलब होता है स्थिर और अटल का विलोम हो जाता है डावाडोल हो जाता है, ठीक है, और स्थिर का अस्थिर हो जाता है, तो ये गलत लिखा हुआ और गलत पूछा है तो यही आंसर इसका सही हो जाएगा। आरूढ़ का मतलब आसीन होना, सत्तारूढ़ होना, है कि नहीं, बने ना कहते हैं ना सत्तारूढ़ है, आनंद का शोक होता है ये, ठीक है। सेवेंथ है तनवंगी का विलोम। तनवंगी का मतलब होता है सुकुमार व कोमल अंगों वाली स्त्री होता है, ठीक है, तनवंगी का मतलब। तो तनवंगी का विलोम क्या हो जाएगा? स्थूलांगी हो जाएगा, ठीक। आठवां उत्तेजन का विलोम होता है। उत्तेजन का मतलब उत्तेजित करना किसी को, और इसका मतलब विलोम क्या हो जाएगा? प्रशमन, मतलब शांत करना किसी को, ठीक है। प्राच्य का विलोम होता है, प्राच्य का मतलब प्राचीन, और नवीन, नवीन नहीं होगा, इसमें ध्यान दीजिएगा, आद्य, आद्य, प्राचीन का आद्य हो जाएगा, ठीक है। दसवां क्वेश्चन है कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? तो दसवें का सही सुमेलित निर्लज्ज का दुर्लज्ज, निर्लज्ज का मतलब ये दुर्लज्ज, तो ये सही सुमेलित नहीं है। निर्लज्ज का क्या होता है? सलज्ज होता है। परमार्थ का हितार्थ नहीं होता, परमार्थ का स्वार्थ होता है। भक्त का अंधभक्त नहीं होता, ये भी गलत है, ये भी गलत हो जाएगा। भक्त का अंधभक्त नहीं, भक्त का अभक्त होता है, ठीक, ये भी गलत हो जाएगा, लेकिन सही पूछा है। विकास का ह्रास होता है, ठीक है, ये सही हो जाएगा, ठीक। ग्यारहवां क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्सम शब्द नहीं है, ये बताना है। इयत, उछाह, क्रोड और निघाति। तो इसमें क्या हो जाएगा? उछाह हो जाएगा। उछाह का क्या होता है? उत्साह होता है दोस्तों, क्या हो जाएगा? उछाह का उत्साह हो जाता है, ठीक है। इयत का इतना हो जाता है, इतना उतना कहते हैं ना, तो इयत का इतना होता है। क्रोड का मतलब क्या होता है? क्रोड का मतलब क्या हो जाता है? गोद हो जाता है, ठीक है। और निघाति का मतलब क्या हो जाता है? निघाति का मतलब निहाई हो जाता है, ठीक, ये हो जाएगा। अब बारहवां है गलत युग में बताना है, किसमें? तद्भव और तत्सम में से गलत युग बताना है। सगा का स्वगा, यही गलत हो गया, तद्भव तत्सम, ठीक है। मतलब सगा का स्वगा नहीं होता है, सगा का मतलब होता है स्वक, स्वक का मतलब निजी अपना, ये हो जाएगा स्वक। स्वक का मतलब क्या होता है? निजी, निजी का मतलब अपना हो गया, ठीक है, ये हो गया। सवा का तत्सम स्वाद होता है, ये सही है, लेकिन गलत पूछा है तो गलत ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। मसान का शमशान होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, मसान का तत्सम शमशान होता है, ठीक। मदारी का तत्सम मंत्रकारी होता है, ये भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तेरहवां देखना है, नीचे दिए गए तत्सम तद्भव शब्द में से कौन सा सही है। तत्सम इधर होना चाहिए, तद्भव इधर होना चाहिए, ठीक। बंदर वानर, ये गलत है, वानर और बंदर होता तो सही होता। भाप वाष्प, ये भी गलत है, वाष्प और भाप होता है। वर्ष और बरस, ये सही लिखा हुआ है कि नहीं, तो वर्ष ये तत्सम है और ये तद्भव है, ये सही लिखा हुआ है, सही पूछा है, ठीक है। बुढ़ा वृद्ध गलत है, वृद्ध और बुढ़ा होता है, ठीक। चौदहवां है समझ का तत्सम क्या होता है, समझ का तत्सम समबुद्धि होता है, ठीक है। पंद्रहवां है नीचे दिए गए तद्भव तत्सम युग में से कौन सही नहीं है। तद्भव तत्सम बताना मतलब पहला तद्भव होगा और दूसरा शब्द तत्सम होगा। फिर तृण तिनका, तृण तिनका यही सही नहीं है, तृण क्या है, तत्सम शब्द है, ठीक है, तो यही सही नहीं है, ठीक, यही गलत हो गया, ये तत्सम तद्भव रूप लिखा हुआ है, ठीक। दूब का दुर्बा होता है, ये तत्सम तद्भव तत्सम लिखा हुआ है सही।
पान का तंबुल होता है, ठुड्डी का तुंड होता है, तुंड, है कि नहीं, इसको तुंड कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक। सोलहवें में निम्नलिखित में से एक तत्सम बताना है। तत्सम, दई तद्भव है, दई का क्या होता है? देव होता है दोस्तों, ठीक है, ये नहीं होगा। पीढ़ा भी तद्भव है, पीढ़ा का क्या होता है? पीठ होता है, ठीक है। बाड़ी, बाड़ी भी तद्भव है, बाड़ी का क्या होता है? वाटिका होता है तत्सम, ठीक है। वृत्तिक है दोस्तों, ठीक है, वृत्तिक तत्सम शब्द है, ठीक। नीचे दिए गए तत्सम तद्भव तत्सम शब्द युग में से कौन सा सही नहीं है? तो तद्भव पहले आना चाहिए और तत्सम बाद में आना चाहिए, ठीक है। अनाड़ी और अनार्य ये सही है, ठीक, ये सही, लेकिन पूछा कौन सा गलत है। अगम और अगम्य ये भी सही लिखा हुआ है। अन्न और अनाज ये तत्सम लिखा हुआ है और ये तद्भव लिखा हुआ है, और जो कि तद्भव तत्सम की दृष्टि से गलत है, ठीक है। अनाज और अन्न होना चाहिए, तो यही आंसर इसका हो जाएगा। अंधा और अंध ये भी सही लिखा हुआ है, लेकिन पूछा है क्या? गलत पूछा है, तो गलत आंसर मारे, ठीक है। अठारहवां है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द नहीं है, गंभीर तत्सम है, ठीक, तो ये आंसर होगा नहीं, क्योंकि नहीं पूछा है, गलत पूछा है। शक्कर, शक्कर का शर्करा होता है, तो ये तत्सम नहीं है, ये तद्भव है, तत्सम नहीं है, तो तत्सम ही तो नहीं पूछा है, तो ये वाला आंसर इसका सही हो जाएगा। तत्सम शब्द नहीं, तत्सम पे लेकर के चलेंगे हम लोग, ठीक है। क्यारी भी दोस्तों तद्भव शब्द है, मतलब तत्सम नहीं है, ये क्यारी भी तद्भव है। ठीक, क्यारी का क्या होता है? केदारिका होता है, क्या होता है? केदारिका होता है, ठीक है, ये ध्यान देना है। तो ये भी तद्भव है, ठीक, ये क्यारी तद्भव शब्द है, ये ध्यान देना। तो इसके दो आंसर हो जाएंगे बी और सी, ठीक है। कूर्चिका, कूर्चिका तत्सम शब्द है और कूर्चिका का तद्भव क्या होता है? कूची होता है, ठीक है, ये हम लोगों को ध्यान देना है। क्यारी दोस्तों तद्भव शब्द है और शक्कर भी तद्भव शब्द है, और यही पूछा है कि कौन सा तत्सम नहीं है। शक्कर का तत्सम क्या होता है? शर्करा होता है, शक्र होता है, और क्यारी का तत्सम क्या होता है? केदारिका होता है, ठीक है। इसमें दोनों आंसर में दोनों आंसर होंगे इसके, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। उन्नीसवां, नीचे दिए गए तद्भव तत्सम शब्द युग में से कौन सा सही नहीं है? तद्भव तत्सम, अखाड़ा तद्भव लिखा हुआ है, अक्षवाट तत्सम लिखा हुआ है, ये सही है। अब ये नहीं लगाएंगे कि ये सही नहीं है तो ये वाला नहीं करेंगे तो आंसर नहीं होगा। स्टेटमेंट देखेंगे, जो सही है सही मारेंगे, फिर देखेंगे कि नहीं पूछा है कि सही पूछा है, ठीक, ये देखेंगे। अटारी का अट्टालिका, ये भी सही लिखा हुआ है, ठीक है, मतलब ये तद्भव है, ये तत्सम है, ठीक। अस्सी का अशीत, ये भी सही लिखा हुआ है, तद्भव तत्सम है। अन्यत्र का अनत, ये तत्-, तद्भव तत्सम नहीं, ये तत्सम तद्भव लिखा हुआ है, तो ये गलत जोड़ा लिखा हुआ है और गलत ही पूछा है, तो यही आंसर इसका हो जाएगा। ऐसे ही सॉल्व करते हैं क्वेश्चन, ठीक है। बीसवां देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम तद्भव की दृष्टि से गलत है? उत्थान उत्थान, ये सही लिखा हुआ है, मतलब तत्सम तद्भव की सही लिखा हुआ है। अंतर अतड़ी, ये भी सही लिखा हुआ है, तत्सम तद्भव। सपत्नी का सौत होता है, ये भी सही लिखा हुआ है। खंड ग्रह का उपालंब, ये गलत लिखा हुआ है दोस्तों। खंड ग्रह का होता है दोस्तों खंडहर होता है, ठीक है। खंड ग्रह का क्या होता है? खंडहर होता है। और उपालंब का होता है उलाहना होता है, ठीक, क्या होता है? उपालंब का उलाहना, ठीक है, ये हो गया। तो गलत पूछा है तो गलत डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
इक्कीसवां है जिसे कठिनाई से जाना जा सके उसे दुर्गेय कहते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा। दुर्जय का मतलब जिसे आसानी से जीता ना जा सके, दुर्बोध का मतलब जिसे आसानी से समझा ना जा सके, ठीक है, जल्दी समझ, कहते हैं ना मैं दिल में आता हूं दिमाग में नहीं, ये वो वाली बात हो गई, ठीक। दुर्दमनीय का मतलब जिसका दमन करना मुश्किल हो, ठीक है। बाईसवां है वह स्थान जहां स्थायी महत्व की वस्तुओं का संग्रह होता है संग्रहालय कहलाया जाता है, ठीक है। तेईसवां है करने की इच्छा, कुछ करने की इच्छा क्या कहलाती है? चिकीर्षा कहलाती है। और चषक का मतलब होता है सुरा पात्र होता है। चषक का मतलब क्या होता है? सुरा पात्र होता है, ठीक है। गुलगुली गिल में गलीचा है गुनीजन है, चांदनी है चिक है चिरागन की माला है, कहें पद्माकर त्यों गजक गिजा है सजी है, सेज है सुराही है सुरा है और प्याला है। तो प्याला क्या हो जाएगा? चषक हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चौबीसवां है ज्ञान नेत्र से देखने वाला अंधा व्यक्ति क्या कहलाता है? ज्ञान चक्षु कहलाता है, ठीक है। चक्षु ज्ञान नहीं होता है दोस्तों, ज्ञान चक्षु होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। पच्चीसवां महल के भीतरी भाग अंतःपुर कहलाता है, ठीक है। छब्बीसवां जो शंका करने योग्य ना हो उसे निःशंक कहते हैं, ठीक। अलौकिक का मतलब इस लोक से परे हो, विश्वसनीय जिस पर विश्वास किया जा सके, ठीक। सत्ताईसवां है ईश्वर के सहारे अनिश्चित आय, तो अनिश्चित आय आकाश वृत्ति होती है, है कि नहीं? अनिश्चित आय मतलब कोई निश्चित आय नहीं है, भगवान सहारे है। और आकाश कुसुम पहले पिछली क्लास में पढ़ चुके थे, क्या है? हाँ, कुछ लोग बता दे रहे होंगे कि क्या है, कुछ लोग नहीं बता पा रहे होंगे, तो ध्यान से देखिएगा। आकाश वृत्ति पिछली क्लास में आता है, ऐसा नहीं कि हम पिछली क्लास का भूल जाएंगे अगर इसमें कुछ आएगा, क्योंकि हम पढ़ते ही इसी तरीके से, हम खुद पढ़ते हैं इस तरीके से कि हमारा पूरे पिछले का पूरा हम आपको रिवीजन कराते हैं इसमें। आप जीएस वाला करते होंगे तो जीएस में भी आप देखते होंगे, जीएस वाला जो practice set कराते हैं उसमें भी आप देखते होंगे कि हम ऐसे ही कराते हैं। पिछला कोई भी क्वेश्चन आएगा हमको तुरंत याद आ जाएगा और हम तुरंत उसको अगले सेशन से रिलेट करके आपको बता देंगे। रिवीजन का यही तरीका होता है, ठीक है। तो आकाश कुसुम का मतलब क्या होता है? आकाश में कुसुम खिलाना, मतलब नामुमकिन, नामुमकिन कार्य करना, ठीक है, ये हो जाएगा। दत्तक का मतलब पता ही होगा, गोद लिया हुआ पुत्र होता है। मृणाल, मृणाल दोस्तों ये भी पिछले में आ चुका है, ऑप्शन में था ये, तो इसका क्या होता है? कमल की डंडी होता है, ठीक। हमसे पढ़ेंगे पूरा रिवाइज करा देंगे आपको। उनतीसवां चंपू शब्द है तो उचित वाक्यांश क्या होता है? चंपू काव्य होता है गद्य और पद्य का मिश्रण होता है दोस्तों। हम लोग पढ़े होंगे जीएस में समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे हरिसेन, हरिसेन ने क्या लिखी थी? प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति क्या था? एक चंपू काव्य था जिसमें गद्य और पद्य मिश्रित था। अभी आधुनिक काल में जो मैथिली शरण गुप्त थे उनकी जो यशोधरा काव्य है वो भी चंपू काव्य का उदाहरण है, ठीक है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। तीसवा है निर्वासित। निर्वासित शब्द के लिए उपयुक्त वाक्य खंड है क्या? जिससे देश निकाला दिया गया हो, ये होता है निर्वासित दोस्तों, ठीक। इकतीसवां है निम्नलिखित में से किस एक की वर्तनी अशुद्ध है? अधोगति सही लिखा हुआ है, अत्युक्ति सही लिखा हुआ है, मैथिली अभी आ गया, देखिए मैथिली शरण जी आ गए, ये गलत लिखा हुआ है और गलत ही पूछा है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। क्या होता है? मैथिली होता है, ठीक है।
था पे छोटी ई की मात्रा, ठीक, ये हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त हो जाएगा। मनोहर भी सही लिखा हुआ है, ठीक। बत्तीसवां हो जाएगा, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य बताना है। तो मैंने साड़ी को धुलवाया नहीं, मैंने साड़ी धुलवाई हो जाएगा, धुलवाया नहीं धुलवाई, और को धुलवाया नहीं होगा, को हट जाएगा, मैंने साड़ी धुलवाई, ठीक है। मेरे आगे कोई ठहर नहीं सकता, क्या होगा, आगे नहीं होगा, मेरे सामने ठह, कोई ठहर नहीं सकता, आगे नहीं होगा, मेरे सामने कोई ठहर नहीं सकता, ठीक, मेरे सामने कोई ठहर नहीं सकता। उस रोग का कोई इलाज नहीं है, ये सही लिखा हुआ स्टेटमेंट, ठीक है। चारों वेदों का नाम बताओ नहीं, चारों वेदों के नाम बताओ हो जाएगा, ठीक है, ये इसका सही हो जाएगा। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा क्योंकि शुद्ध वाक्य पूछा है, ठीक। अशुद्ध वाक्य बताना है, दिल्ली में चार गिरफ्तारियां हुई, सही लिखा हुआ है। खेत में लंबी लंबी घास उग आई, ये भी सही लिखा हुआ है। बाढ़ से फसल सत्यानाश हो रही है, ये गलत लिखा हुआ है, इसका हो जाएगा बाढ़ से फसल का सत्यानाश हो गया या बाढ़ से फसल का सत्यानाश हो रहा है, ठीक, ये गलत लिखा हुआ है और गलत पूछा है तो यही आंसर इसका सही हो जाएगा। आंसुओं से मेरा रुमाल है कि नहीं, ये सही लिखा हुआ है क्योंकि अमूमन होता ही है, आंसुओं से नदियां लोग बहा देते हैं, तो ये बात तो सही है ही। चौंतीसवां हो जाता है, निम्नलिखित में से एक अशुद्ध वाक्य बताना है। इस बात को कहने में किसी को संकोच ना होगा नहीं, यह बात, इस बात की जगह हो जाएगा, ये गलत लिखा हुआ है, यह बात कहने में किसी को संकोच नहीं होगा या ना होगा, ठीक, ये हो जाएगा, ये अशुद्ध लिखा हुआ है, यही आंसर हो जाएगा। किसी आदमी को भेज दो, यह ये शुद्ध है। थोड़ी देर बाद वे वापस आए, ये भी शुद्ध लिखा हुआ है। चरखा चलाना चाहिए, ये भी शुद्ध लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। पैंतीसवां है, शुद्ध वाक्य का चयन करें। पुरी में जगन्नाथ, जगन्नाथ गलत लिखा हुआ है तो यही हो जाएगा गलत, ठीक, तो जगन्नाथ हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया, ये ना हो जाएगा, बन जाओ, जगन्नाथ हो गया, ठीक, जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ ऐसे लिखा जाएगा, तो गलत और शुद्ध बताना है। पिताजी सकुशल पूर्वक यहाँ पहुंच गए, ये भी गलत लिखा हुआ है, सकुशल यहाँ पहुंच गए हैं, ठीक है, तो पूर्वक नहीं होगा, सकुशल वहां पहुंच गए, ये हो गया। दीन दुखियों पर दया करनी चाहिए, ये सही लिखा हुआ है, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, सभी वाक्य शुद्ध नहीं होंगे, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तीसवां है, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध बताना है। बिजली गरज रही है, गलत है, बिजली गरजती कहाँ है, बिजली तो चमकती है, है कि नहीं, ये गलत हो जाएगा, शुद्ध बताना है। लेकिन मैं कपड़े नहीं दिया हूं, गलत हो जाएगा, मैंने कपड़े नहीं दिए हैं, ये सही होगा, ठीक। देश भर में यह बात फैल गई, ये सही लिखा हुआ है, ठीक है। आपका भवदीय गलत होता है, या तो आप कहिए आपका, या तो भवदीय कहिए, दोनों में से कोई एक कहा जाता है, ठीक। पैंतीसवां है, निम्न में से कौन सा अशुद्ध है। मंत्रिमंडल शुद्ध लिखा हुआ है, मनीषगण ये भी शुद्ध लिखा हुआ है, दुरात्मगण ये भी सही लिखा हुआ है, पितृभक्ति गलत लिखा हुआ है, ये भक्ति नहीं होता है, पितृभक्ति होता है, ता पर छोटी ई की मात्रा होता है, ठीक है, तो सैंतीसवें का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अड़तीसवां देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक की वर्तनी अशुद्ध बताना है।
दिवारात्रि गलत है, दिवारात्रि नहीं होता है, क्या होता है ये? दिवारात्र होता है, ठीक है, ये हम लोगों को ध्यान देना है। क्या होता है? दिवारात्र होता है, ठीक, ये गलत लिखा। जागृत सही लिखा हुआ है, यथेष्ट सही लिखा हुआ है, चक्षु रोग सही लिखा हुआ है, अशुद्ध बताना है तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक। उनतालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शुद्ध है? पक्षीराज शुद्ध बताना है तो पक्षीराज गलत हो जाएगा, पक्षीराज होता है, क्या होता है? पक्षीराज, ठीक, ये हो जाएगा। लिखा, ये भी गलत लिखा हुआ है, ये लिखा गलत है, लिखा लिखा ऐसे लिखा जाएगा, ठीक। प्राणी वृंद, प्राणी वृंद दोस्तों सही लिखा हुआ है, ठीक है, ये प्राणी वृंद ऐसे ही लिखा जाएगा। हितेच्छु गलत लिखा हुआ है, हितेच्छु होता है, क्या होता है? हितेच्छु होता है, ठीक है, ये सही हो जाएगा, ठीक। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अशुद्ध है? अशुद्ध बताना है। बहिरंग सही लिखा हुआ है, विश्वंभर सही लिखा हुआ है, महात्म्य ये भी सही लिखा हुआ है, मृण्मय गलत लिखा हुआ है। मृण्मय हम बोल रहे हैं मृण्मय, तो मृण्मय ऐसे ही लिखा जाता है, ठीक, ये हो गया। इकतालीसवां है, अक्षय सनातन नित्य किसके पर्यायवाची हैं? शाश्वत के, सार्वकालिक के, तो ए और बी दोनों के ये पर्यायवाची हैं, ठीक है। बयालीसवां है, भावी दैव प्रारब्ध किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो भावी दैव प्रारब्ध नियति के पर्यायवाची हैं, ठीक। पैंतालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वेश्या का पर्यायवाची नहीं है? मंगलमुखी होता है, वारांगना भी होता है। दोस्तों वारांगना और वीरांगना में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो दोस्तों वारांगना वैश्या का पर्यायवाची होता है, वीरांगना तो बहादुर स्त्री का पर्यायवाची होता है, वीरांगना झांसी की रानी थी, ठीक, ये देख लेंगे। सौदामिनी नहीं होता, सौदामिनी तो बिजली का पर्यायवाची होता है, दामिनी है कि नहीं, बिजली का पर्यायवाची होता है, ठीक है, तो ये आंसर सही हो जाएगा इसका, ठीक है, क्योंकि सौदामिनी नहीं होता है, और सदा सुतगिन भी वेश्या का पर्यायवाची होता है, ठीक है। चौवालीस देखते हैं, मोक्ष का पर्यायवाची क्या होता है? मोक्ष का पर्यायवाची अपवर्ग, सदगति भी होता है, परम गति भी होता है, उपरोक्त सभी होता है, ठीक। पैंतालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन एक हिमालय का पर्यायवाची नहीं है? शैलेंद्र होता है, हिमाद्रि भी होता है, नगपति भी होता है, पुष्कल नहीं होता है। दोस्तों पुष्कल सोने का होता है, सोना हो गया, कंचन, कनक, हेम, जात रूप, हिरण्य, ये सब सोने के पर्यायवाची हैं, ठीक। छियालीस देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक गलत है? शब्द पर्यायवाची, नक्षत्र का खद्दोत और वृक्ष होता है, सही है। नश्वर का अनित्य और विनाशी ये भी होता है, अभी पिछले क्वेश्चंस में आया है ये। शरीर का कलेवर और घट ये भी सही होता है। थकान का विशाखासन और कमनौत नहीं होता। विशाखासन का मतलब होता है धनुष, क्या होता है विशाखासन? धनुष होता है, और कमनौत का मतलब धनुष को धारण करने वाला धनुर्धर हो जाता है, ठीक है, धनुर्धर। सैंतालीसवां देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? तो सैंतालीसवें का समुद्र का पर्यायवाची नहीं है अग्रजन्मा, अग्रजन्मा का मतलब ब्राह्मण होता है, ये हो गया, ठीक है। और पारावर, अर्णव, उदधि, ये सब पर्यायवाची होते हैं, ठीक। अड़तालीसवां है, प्रतारक किस एक का पर्यायवाची शब्द है? ठग होता है दोस्तों, ठीक। प्रतारक का मतलब ठग हो जाएगा, ठीक है। उनचास देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भिन्न है? तम, तमिस्रा, निशीथ, विभा, प्रभंजन। देखिए पिछले क्लास में ही, पिछले जस्ट पिछले क्लास में प्रभंजन आया था। प्रभंजन का मतलब होता है आंधी, पवन। और तमिस्रा, निशीथ और विभा ये सब रात्रि के पर्यायवाची होते हैं, तो भिन्न कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। पचासवां है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्कर्ष का पर्यायवाची शब्द नहीं है? उन्मेष होता है उत्कर्ष, आरोह ऊपर चढ़ना होता है, उत्क्रमण भी ऊपर चढ़ना होता है, फाका नहीं होता है। फाका मतलब उपवास होता है, ठीक है। फाका का मतलब क्या होता है? उपवास हो जाएगा, ठीक। एक विशेषण पद है, विशेषण पद बताना है हमको इक्यावन में, घृणा, घृणा विशेष्य है, विशेषण नहीं है ये विशेष है। घृणा का घृणित होता है, घृणित कायर है कि नहीं, फरुखसियर, ये घृणित क्या है? विशेषण है। चाक्षुष दोस्तों विशेषण होता है, ठीक है। चाक्षुष का मतलब नेत्र संबंधी, ठीक है, ये हो जाएगा विशेषण। अपेक्षा नहीं होता, अपेक्षा विशेष्य है, अपेक्षा का विशेषण क्या होता है? अपेक्षित होता है, ठीक है। भाव भी विशेष्य है और भाव का विशेषण होता है भावुक होता है, ठीक है। बावन बताना है एक विशेष पद नहीं है, तो देखते हैं कौन सा विशेष है। दानो विशेषण है, दानो विशेष नहीं है, तो यही हो जाएगा, ठीक है। दानो विशेष नहीं है तो दानो क्या है? विशेषण है। दानों का जो विशेष होता है वो क्या होता है? दुनु होता है। क्या होता है? दुनु। प्रदान विशेष्य है और प्रदान का विशेषण होता है प्रदत्त। ध्वंस भी विशेष्य है और ध्वंस का विशेषण होता है ध्वस्त। पहरा भी विशेष्य होता है और पहरा का जो विशेषण होता है वो पहरेदार होता है, ठीक है। इनमें से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? चार पांच संख्यावाचक विशेषण है, काला सफेद गुणवाचक, छोटा बड़ा गुणवाचक, राम लक्ष्मण नहीं है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा, राम लक्ष्मण इसका आंसर हो जाएगा। फिफ्टी फोर्थ है, एक विशेषण पद नहीं है। अब इसमें बताना है विशेषण पद नहीं है, मनुजात विशेषण है, ठीक है, मनुजात विशेषण है, लेकिन इसका विशेष क्या होता है? मनु होता है, ठीक है। बिकाऊ भी विशेषण है और बिकाऊ का विशेष क्या होता है? बिकना। लेखन विशेषण नहीं है, लेखन विशेष है, यही पूछा है, विशेषण नहीं है तो लेखन विशेष है, लेखन इसका आंसर हो जाएगा। इसका जो विशेषण होता है वो क्या होता है? लिखित होता है, ठीक। और विश्वासी विशेषण पद है और इसका विशेष्य होता है विश्वास, ठीक है। पचपन में पृथ्वी गोल है, किस कोटि का विशेषण है? तो गोल है गुणवाचक विशेषण, ठीक है। छप्पन देखते हैं, एक विशेष शब्द है, बिहारी विशेष नहीं है, बिहारी विशेषण है और इसका विशेष होता है बिहार। ब्याह दोस्तों विशेष है, ठीक है, ब्याह विशेष है और इसका जो विशेषण होता है ब्याहता होता है। फिफ्टी सेवन देखते हैं, व्यवहारिक विज्ञानों और समाज विज्ञानों में मापन और परिणामन का बहुत अधिक महत्व है। वाक्य में कितने विशेषण हैं? तो वाक्य में विज्ञान कैसा है? व्यवहारिक है। विज्ञान कैसा है? समाज है। मापन परिणाम बहुत और अधिक, चार विशेषण हो गए, एक दो बहुत और अधिक चार हो गए, तो इसका चार आंसर हो जाएगा, ठीक है। अट्ठावन देखते हैं, एक विशेष पद बताना है। विशेष पद पारखी, पारखी विशेष नहीं, पारखी विशेषण है और इसका विशेष होता है परख, ठीक है, ये हो गया। पेय विशेषण है और इसका विशेष होता है पानी या पान होता है, पानी या पान होता है, ठीक है। विचित्र विशेषण है और इसका विशेष होता है वैचित्र, ठीक। दारिद्र दोस्तों विशेष है, ठीक है, दारिद्र क्या है, विशेष है और इसका विशेषण क्या होता है, दरिद्र होता है, ठीक। फिफ्टी नाइन्थ में विशेष विशेषण की दृष्टि से एक गलत युग में लिखा हुआ है, तो भक्ति और भक्त ये विशेष है और ये विशेषण सही लिखा हुआ है। लक्षण और लाक्षणिक ये विशेष है और ये विशेषण सही है। संताप और संतप्त ये विशेष है और ये विशेषण है, ये भी सही लिखा हुआ है। लेकिन वर्णित और वर्णन ये विशेषण है और ये विशेष लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये वाला आंसर गलत हो जाएगा और गलत ही पूछा है, ठीक। साठ है, निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द बताना है, तो विशेषण चुनाव विशेष है, चुनाव का जो विशेषण होता है वो चुनिंदा होता है। छेदन भी विशेष है और छेदन का जो विशेषण होता है वो छिन्न होता है, ठीक। आसीन दोस्तों विशेषण है, ठीक है, आसीन विशेषण है और आसीन का जो विशेष होता है वो आसन होता है, ठीक। और जो खतरा लिखा हुआ है, खतरा भी विशेषण नहीं है, विशेष है और इसका खतरा का जो विशेष होता है वो खतरनाक होता है, ठीक है। तो हम लोगों ने खतरनाक तरीके से चारों खाने चित्त कर दिए, मतलब चारों ऑप्शन इसके सॉल्व कर लिए। चारों ऑप्शन बहुत ही कम समय में बहुत ही फुल एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोगों ने सारी चीजें कवर कर ली, बिना आलतू फालतू की बात किए, क्योंकि समय आपका भी कीमती है और समय सबका कीमती है दोस्तों। नीचे हमने इसके आंसर प्रोवाइड करा दिए हैं, इसके सारे आंसर आपको G S WALE BHAIYA टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन करने के लिए हमारे नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं सेशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग जीएस का भी हम लोग क्लास चलाते हैं, उसमें पॉलिटी चल रही, बहुत अच्छे तरीके से पॉलिटी पढ़ा दी जाती है, उसमें बहुत अच्छा मटेरियल है, सारे कंटेंट बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छी अच्छी किताबों से सोर्स से लिया गया है मटेरियल दोस्तों। फुल एक्सप्लेनेशन के साथ एमसीक्यूज वन लाइनर के साथ सॉल्व कराई जाती हैं सारी चीज़ें, क्योंकि एग्जाम में बहुत सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं सिलेक्शन के लिए, और अमूमन लोग पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा लोग ये सारी चीज़ें नहीं करते, ना ही मल्टीपल टाइम्स रिवीजन, ना ही एमसीक्यूज, ना ही वन लाइनर सॉल्व करते हैं। उसमें एक ही क्लास में ये सारी चीज़ें कैसे की जाती हैं, पढ़ाई जाती हैं, बताई जाती हैं, क्लास में ही याद करा दी जाती हैं, फिर एमसीक्यूज और वन लाइनर भी सॉल्व कराए जाते हैं। हर टॉपिक के बाद ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको सेशन बहुत पसंद आया होगा। सेशन को ज्वाइन करते रहिएगा लगातार, और कोई भी फीडबैक हो, कोई भी कमेंट हो, कोई भी कमी नजर आए आपको, तुरंत कमेंट बॉक्स में करिएगा, उस पर जरूर काम किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।